गया जीला के बजीरगन परखन अंतरगत पुनावा गाउं में पीपल का पेर गिरने से दो मकानों को छटी के अलाबा बिजली के तार और मेन रास्ता भी वाबंद। बिगर दो मापुर्व शर्गय सांती देवी का पुत्र आसुतोस कुमार उर्फ ववार के कहने जिसी वी के दोरा पुर्व मनशा के साथ पीपल का पेर की जड़के आसपास के मीटी को हटाय गया ताकि जैसे ही बर्षात का मौसम आये तो पेर खुद ही गिर जाए और हुआ भी कुछ ऐसा ही इसी परकार वर्षात के मौसम में मीटी गिला होते ही तेज हवा में पेर हिलोडा खाते हुए अचानक पास के दो मकान पड़ी जागिरा जिसके कारण मकान को काफी शती हुआ वही कई ग्रामें चालू रास्ता होने की वज़े से वाल वाल बच गए बिज उसका भरपाई अब कौन करेगा मैं सरकार से मांग करती हूँ कि मुझे अब उचित मौपजा में वही कई गावाले के अनुशार बताते हैं कि जिस जगा पर पेर लगा हुआ था हुआ यमीन भी सरकारी था वही दूसरी और कुछ जानकार लोग बोलते हैं कि वह यमीन नी यह पेड कैसे गिरा होगा मतलब आपका च्छत नुक्सान हो चुका है नुक्सान में लमसम कितना भरणमान लगाते हैं नुक्सान गया होगा देखने से पता चलेगा कि घर का च्छत का च्छत जो है उसके जरार आ चुके आपका नाम क्या हुआ जराद्यक्षा नुक्सान हिर्ण में गिरा मजब दोनों कशेस दोन मतलब या पेड़ पहले से मतलब मीटी हटने के और नहीं तो तो में इस उसका घर जाके भीता है कि वेड़े को गिरवा दीजिये तब हाँ गिरवा देते हैं, इसी तरह से तार रहाता थे महीना के